करण मेहरोत्रा का कहना है कि आपके दो भाइयों ने, साजिद माजिद ने उनके सर पर पिस्टल लगाई।
नहीं नहीं, पिस्टल उस्टल हमारे यहाँ लाठी नहीं है, पिस्टल तो बहुत बड़ी चीज़ है। पिस्टल कहाँ से ले जाएँगे? कोई झगड़ा करने की नीयत थी तो डंडा लिए होता आदमी, तो पिस्टल कहाँ से ले आएगा? कोई जिला पंचायत सदस्य हम हैं।
जिला पंचायत सदस्य कौन?
जी।
नाम आया कि उसकी भी धौंस दी गई, पिस्टल लगाया गया, पचास लाख रुपए की लूट हुई, लूट करने की कोशिश हुई और इसमें नगर कोतवाल राकेश सिंह का भी नाम आया कि उनके सहयोग से ये चीजें।
पचास लाख कहाँ से आएगा? राइफल वो लेके आए थे, वीडियो देखिए उनका, उसमें राइफल वो खुद ताने हैं, लेके आए हैं और जो है बता रहे हैं पिस्टल ये लगाए हैं। कोई चीज़ दिखाइए, या कोई मोहल्ले में आमने सामने सब लोगों को भीड़ लगी थी, अपने छतों में सब लेडीज़ खड़ी थी, किसी किसी से किसी के दुकान वालों से सब कहलवा दीजिए कि वो जो है कहीं एक झापड़ मारे हैं। मार वही मारे भी हैं, गाली दिए हैं, धमकी दिए हैं, उजाड़ देंगे, रहने नहीं देंगे, बहुत कुछ बोले हैं, यहाँ तक गए तो पाकिस्तान चले जाएँगे, ये लोग कहाँ यहाँ से आ गए हैं। तो फ़ोन आया, हमारे दो भाई थे, गांव पे रहते हैं, यहाँ कोई रहता नहीं है, अकेले रहते हैं।
साजिद माजिद जिनका नाम आया।
हाँ, वो गांव बकरीद था तो आए थे, यहाँ थे, वो नीचे गए दौड़ के, तो ये गाली गलौज करने लगे, कौन ताला लगाएगा, जिसका मकान है वो ताला लगाएगा। वो उसी पे वो कॉलर वॉलर पकड़ लिए, गाली गलौज दिए, धमकी दिए हैं, क्लिप मौजूद है, आप देखिए उसमें।
नमस्कार, आदाब, मेरा नाम है फरहान आकिब खान और आप देख रहे हैं UP TiMES. इस वक्त गोंडा में एक घटना हुई और उस घटना की चर्चा हर तरफ हुई। जी हाँ, मेहरोत्रा ट्रैक्टर्स के नाम से उसके प्रोपराइटर करण मेहरोत्रा ने आरोप लगाए कि उनकी प्रॉपर्टी को लेकर, कब्जेदारी को लेकर एक घटना होती है जिसमें उनकी एजेंसी से करीब 50 लाख रुपए की लूट होती है, लूट की कोशिश होती है और जो ओनर है यहाँ के या जो यहाँ पर साथ में रहते हैं, जिनका घर है, उनके दो भाइयों ने, साजिद और माजिद ने उनके सर पर पिस्टल लगाकर उन्हें धमकी दी। यहाँ तक कि जो नगर कोतवाल राकेश सिंह है उन पर भी आरोप लगाया कि जो लूट हुई है 50 लाख रुपए की, उनके सहयोग से, उनके संरक्षण में हुई है। ये क्या है पूरा मामला? इस वक्त हम मौजूद हैं आफाक अहमद जी के साथ, जो इस घर में रहते हैं, जिनकी जो ट्रैक्टर्स एजेंसी है, जो इनकी प्रॉपर्टी में है। क्या कुछ कहना चाहेंगे, इनसे जानते हैं कि क्या हुआ था, क्या है पूरा मामला और ये जो प्रॉपर्टी है कब से आप यहाँ रहने आए और ये जो किराएदार थे ये कब से थे?
मेरे वालिद साहब यहाँ उन्नीस सौ उनहत्तर में आए हैं, उनहत्तर सत्तर से यहाँ रहते हैं इसी घर में। पहले किराए पे नीचे कमरा लिए थे और एक किचन लिए थे और यहाँ अपने स्टाफ के साथ रहते थे, पायल ब्रिज का काम करते थे पीडब्ल्यूडी में। और ये सामने की सारी दुकान भी वो किराए पे लिए थे, उसमें अपना सामान रखते थे। एक गैराज, एक में गैराज किए थे, अपनी गाड़ी रखे थे महिंद्रा की जीप विली। और उसके बाद जो है इनके इनके दादाजी करणदीप मल्होत्रा के यहाँ पे एक फेयर ब्रदर्स नाम की एक एजेंसी थी, यहीं पे बस लोहिया धर्मशाला के सामने। वो एजेंसी यहाँ से चली गई गोरखपुर।
तो ये आए हमारे वालिद साहब से कहे कि बेटा ये जो है तुम्हारी खाली पड़ी है, इसको हमको दे दो दो तीन महीने के लिए, मुझे एक एजेंसी मिल गई है। तो उस वक्त ये जो है महिंद्रा जो है इंटरनेशनल ट्रैक्टर्स के नाम से था, बाद में महिंद्रा हुआ। इंटरनेशनल ट्रैक्टर्स की एजेंसी इनको मिल गई थी। वालिद साहब ने हमारे कहा कि आप चचा ले लीजिए, दो चार महीने की बात है, आप कर लीजिए। तो ये ले लिए। उसके बाद उस प्रॉपर्टी पे काफ़ी दिन तक रहे। उसके बाद जो है मेरे वालिद साहब इस प्रॉपर्टी को जो है उन्नीस सौ चौरासी तिरासी में जो है ख़रीद लिए। ये जो थी प्रॉपर्टी, ये जौहरी मल नाम के वहाँ के रहने वाले थे, आनंद पर्वत, करोल बाग, दिल्ली के। वो लिए थे यहाँ पे होटल चलाने के लिए रामलाल गुप्ता जी से ये प्रॉपर्टी लिए थे, यहाँ होटल बनाए थे दिल्ली होटल के नाम से। कुछ दिन चलाए थे, उसके बाद वो नहीं चला पाए, दिल्ली चले गए। तो उनसे ये प्रॉपर्टी खरीद ली हमारे वालिद साहब ने। बाद में जो है ये प्रॉपर्टी उनके भी नाम से नहीं था, बैनामा कराए छः साल बाद 1990 में, तभी बैनामा कराया, छः सात साल बाद कराया और वो जौहरी मल जी का वो डेथ हो चुका था।
आपके पिताजी ने उनसे छः सात साल बाद करा।
लेकिन वो प्रॉपर्टी उनके बच्चे नहीं थे, उनके उनके भतीजों के नाम से था। दोनों बैनामा हमारे पास है, जो रामलाल गुप्ता से जो लिए थे और जो हम उनसे लिए हैं, उन्हीं के भतीजों के नाम से खरीदे ही थे। वो आके जो बैनामा किए हैं, बहुत सज्जन लोग थे। उस वक्त जब आए हैं तो ये लोग मल्होत्रा जी भी लगे थे कि दुगना पैसा दे रहे थे, तीन गुना, लेकिन वो लोग नहीं माने, कहे नहीं हम हमारे दादाजी ताऊ जी जा चुके हैं दुनिया से, अब उनके नाम पे हम बेईमानी नहीं करेंगे।
मतलब जो ज़बान वो देकर गए थे, जो बात हुई थी, उसी पर उन्होंने काम किया।
हाँ, जबान देखो जी, वो पूरा जी।
अच्छा, जब आपके पिताजी यहाँ पर रहने आए थे तो करण मेहरोत्रा के पिताजी या उनके पूर्वज जो भी थे वो यहाँ पर पहले से रहते थे, आप बाद में आए?
नहीं, वो बाद में नहीं आए हैं, वो वो बाद में आए हैं। पिताजी हमारे आए हैं, ये मकान तैयार हुआ जैसे आ गए, नीचे रहते थे। वो रहते थे यहीं, वो डॉक्टर मोदी के घर में रहते थे किराए पे, मल्होत्रा जी के दादा। वहाँ भी विवाद किए हैं इस ऐसे ही वो झगड़ा लड़ाई। उसके बाद जो है वो बाद में लिए हैं, हमारे पिताजी जब खरीद लिए हैं तो फिर हमारे किराएदारी हमारे उस पर चढ़ गया, तो पिताजी कहे कि अब आप खाली कर दीजिए, तो ये खाली नहीं किए, मुकदमा करना पड़ा, क्योंकि तीन सौ रुपया महीना किराया था, तो तीन हमारे वालिद साहब आए थे।
कौन से सन की बात है? तीन सौ महीना किराया तब तब देते थे।
ये तीन सौ उन्नीस सौ नब्बे की बात है, नब्बे में। तो वो वालिद साहब हमारे गए कि हम इतना सौ किलोमीटर से यहाँ है, मकान खरीदे हैं, अपने बच्चों को पढ़ाने लिखाने कारोबार करने के लिए तीन सौ रुपया लेके हम क्या करेंगे, तो मुकदमा करना पड़ेगा, खाली नहीं किए। उसके बाद जो है मुकदमा काफ़ी दिन तक चला। तो ये भी दो हज़ार जो ये ये एक मतलब सितंबर पंद्रह तारीख को हमारी डिग्री हो गई। फिर जो है हमने इनसे बातचीत की, इनका भी जो है काम धाम ख़त्म हो चुका था, क्योंकि ट्रैक ट्रैक्टर की एजेंसी इनकी, ये जो है महिंद्रा की, ये करीब सत्रह अट्ठारह साल पहले इनसे चली गई, दूसरे लोग ले पा गए।
करण मेहरोत्रा की ट्रैक्टर एजेंसी।
हाँ ट्रेन करीब मल्होत्रा ट्रैक्टर्स के नाम से और वो चली गई, इनके पास नहीं थी।
किस नाम से थी, कौन सी एजेंसी थी पहले? अच्छा।
उसके बाद ये एक आध साल बाद लिए जॉन डियर की एजेंसी। जॉन डियर की एजेंसी यहाँ किए, दो एक साल किए, दो तीन साल किए थे। उसके बाद वो भी चली गई, कंपनी वालों ने ले लिया। फिर ये यहाँ पे कुछ दिन जो है एक्वागार्ड का लिए थे, कुछ काम किए हैं दो चार महीने। उसके बाद यहाँ कोई कारोबार नहीं किया, आठ साल से कोई कारोबार नहीं कर रहे हैं, खाली ताला था इनका।
अच्छा, कब्जेदारी थी, ताला था, कोई दुकान कुछ कारोबार नहीं चल रहा था।
बस खाली कब्जेदारी टूटा कोई दुकान, कोई कोई नट बोल्ट नहीं था, फर्नीचर कुछ रखा था, लेकिन ना कोई आना ना कहीं जाना, कोई भी धंधे नहीं कर रहे थे, तो क्या करने आएंगे।
बात इसी बीच ये तमाम चीजें कोर्ट में चल रही थी।
कोर्ट में हमारा मुकदमा चल रहा था।
कब आया फैसला कोर्ट से, क्या चीजें हुई?
फैसला आया है पंद्रह सितंबर को, अब यही आठ नौ महीना पहले जैसे आया तो इनसे बातचीत हुई, ये कहे बहुत हो गई अब लड़ाई जो है, अब जो है कुछ तय तमाम करने लगे कि अभी हार गए आगे भी हार जाएंगे, तो कुछ हमारी इनको कंप्रोमाइज़ हुई कुछ कंडीशंस पे, तो हो गया, इन्होंने खाली कर दिया, हमको दे दिया। आना जाना था, लगा था, आते थे जाते थे, अपना सामान।
अच्छा, मतलब जो भी डील हुई इसमें सहमत हो गए।
जी जी सहमत हो गए, ये अपना सामान सब ले गए। यहाँ इनका कुछ था नहीं, पहले से कोई सामान नहीं, जब कोई धंधे नहीं करते थे तो सामान कहाँ, सब लेके चले गए। बाद में इनका जो है कुछ जो भी कंडीशन था पूरा नहीं कंप्लीट हुआ था, फिर इनकी लालच बढ़ी।
लेकिन जब ये आप में सहमति हुई थी, जो भी डील हुई होगी, उसके बाद और कोर्ट का फैसला आने के बाद या इस दरमियान क्या था आपका रिलेशन?
कोर्ट के फैसला आने के बाद जो भी बातचीत हुई है, नहीं नहीं रिलेशन हमारा ठीक था, कोई कोई झगड़ा लड़ाई नहीं थी, पहले भी कोई नहीं था, बाद में भी कोई झगड़ा बात तो अभी ये जो है इनको इन, इनके पास कुछ ऑफर आए, यहाँ कुछ लोगों को पता चला कि पैसा वैसा ज़्यादा दे रहे थे, ये री जो है वो किराए देने के लिए पकड़े उकड़ी में इनको देने के लिए एक दो लोग तैयार हो गए यहाँ के।
अच्छा, रिलेशन आपका कैसा था आप दोनों का? बात कब बिगड़ी?
एक ट्रैक्टर एजेंसी आई थी, बड़ी फर्म है कोई लिए, तो काफ़ी पैसा दे रहे थे, तो ये बताने लगे, लालच इनकी बढ़ गई, तो कहने हम नहीं दे पाएंगे। तो ये हमारा ताला जो है ये आके अभी छब्बीस सत्ताईस तारीख को सुबह सत्ताईस तारीख को आके तोड़ने लगे, कहने मैं नहीं, मेरा कब्जा कर लिए हो, मेरा पचास लाख रुपया लूट लिए हो।
उन्होंने ये कहा कि जो ताला मेरा पड़ा हुआ था, जब मैं पहुंचा तो वहां पर मैं देखता हूं कि वो मेरा ताला नहीं था, ताला ताले बदले हुए थे। ये क्या था?
इनके कोई ताला, इनका कोई ताला ही नहीं था, ये सब दे चुके थे, ये ना इनका कोई सामान था यहाँ, ना कोई ताला था, कोई कारोबार ही नहीं करते थे, क्या करने।
अच्छा, तो वो ता, तो उस ताले की चाबी किसके पास थी जो पड़ा?
वो जो ताला लगा था मेरे पास चाबी है, मेरे पास चाबी आके तोड़ने लगे, तो हम तो घर पे थे नहीं, हम चले गए थे कर्नलगंज। तो फ़ोन आया, हमारे दो भाई थे, गांव पे रहते हैं, यहाँ कोई रहता नहीं है, अकेले रहते हैं।
साजिद माजिद जिनका नाम आ रहा है।
साजिद माजिद वहाँ, वो गांव बकरीद था तो आए थे, यहाँ थे, वो नीचे गए दौड़ गए, तो ये गाली गलौज करने लगे, कहे कौन ताला लगाएगा, कहीं जिसका मकान है वो ताला लगाएगा।
वो उसी पे वो कॉलर वॉलर पकड़ लिए, गाली गलौज दिए, धमकी दिए हैं, क्लिप मौजूद है, आप देखिए उसमें।
धमकी आप कह रहे हैं कि उन्होंने दिया, जबकि करण मेहरोत्रा का कहना है कि आपके दो भाइयों ने, साजिद माजिद ने उनके सर पर पिस्टल लगा दी।
नहीं नहीं, पिस्टल उस्टल हमारे यहाँ लाठी नहीं है, पिस्टल तो बहुत बड़ी चीज़ है। पिस्टल कहाँ से ले जाएँगे? कोई झगड़ा करने की नीयत थी तो डंडा लिए होता आदमी, जो पिस्टल कहाँ से ले आएगा? कोई हम जिला पंचायत सदस्य हम हैं।
जिला पंचायत सदस्य कौन है? आप।
जी।
नाम आया कि उसकी भी धौंस दी गई, पिस्टल लगाया गया, पचास लाख रुपए की लूट हुई, लूट करने की कोशिश हुई और इसमें नगर कोतवाल राकेश सिंह का भी नाम आया कि उनके सहयोग से ये चीजें हुई।
पचास लाख कहाँ से आएगा उसमें जब कोई काम धंधा नहीं करते थे, आठ साल से खाली पड़ा जाला और वो रहता था उसमें। हम ही अपना कुछ सामान वामान रख लिए थे, वो भी जो है कोई नया सामान नहीं था कि जिसको पोंछ के रखा जाए। कहाँ से पचास लाख रुपया वहाँ से आ गया? किस चीज़ का पचास लाख रुपया था? अरे पाँच हज़ार रुपये का उनका सामान है तो जो भी था सब हम करें पाँच करोड़ का था जो अब तुम ले गए तो चाहे जो कहो।
ये आरोप कैसे मतलब आप मानते हैं निराधार?
अरे आरोप तो आरोप सब फर्जी लगा दिए हैं, जो भी लगा दें, वो तो अपना बता रहे हैं ना, उनका कुछ नहीं था यहाँ, जो भी था सब ले गए। वो चाहे वो सोना रखे रहे पचास करोड़ के तो हमसे क्या मतलब, जो था वो जब ले जा चुके, चाहे भी हमारे पास।
अभी ये प्रॉपर्टी है जिसको लेकर ये पूरा मामला चल रहा है, बैनामा हो गया इसका?
बैनामा तो हमारे नाम से है ही है, मेरे वालिद साहब के नाम से भी है।
आपके नाम से है, आप ओनर हैं इसके? हाँ।
अभी हमारे भाइयों में कोई नहीं है, मतलब वालिद ही के नाम से चढ़ी है।
बंटवारा भाइयों में नहीं हुआ है, वालिद के नाम से है।
नहीं नहीं, वालिद साहब के नाम से है।
अच्छा, तो वो एसपी साहब के पास गया दौड़ के, उन्होंने उनसे शिकायत की, एसपी साहब ने वो बता रहे हैं कोतवाल को फ़ोन किया, कोतवाल थोड़ा से सहमे हुए बात किया।
जी।
उनका ये कहना है कि कोतवाल और आपकी मिली भगत से ये तमाम चीज़ें हुई हैं।
नहीं नहीं, देखिए, कोतवाल साहब को हम पहचानते ही नहीं हैं, ना किसी पुलिस वालों को यहाँ पहचानते हैं, ना हम यहाँ चौकी जानते थे कौन रहता है।
तो क्या कोतवाल से कुछ बात हुई थी, कुछ सेटिंग हुई थी?
ये तो अब पता चला कि चौकी इंचार्ज हैं एक दुबे जी, चार पांच बार आए हैं तफ्तीश करने तक, और कोतवाल साहब को तो वही नहीं पहचानते हैं कौन है, और सीओ सिटी लंबे तड़ंगे आए हैं उस दिन तफ्तीश में, तो उन्होंने अगर आ जाए सामने तो जान जाएंगे ये हैं। बाकी हम पुलिस वालों से मेरा कोई लेने देना कभी नहीं हुआ, ना कोई थाना ना कभी कोई कंप्लेन मेरे घर का, हम क्या करने जाने किसी से, ना कुछ मतलब।
फिर भी पॉलिटिकल आदमी है, जिला पंचायत सदस्य हैं, तो इतना तो एक्टिव रहते होंगे।
जिला पंचायत तो अपने हम मेरे नाम से क्यों जिला पंचायत है, है एक्टिव मेरे भाई, वो गांव पे रहते हैं, मेरा कुछ नहीं वहाँ जाना, हम कभी जिला पंचायत ऑफिस भी नहीं जाते हैं, उन्हें लिख के दे दिए हैं, प्रतिनिधि वही सब देखते हैं।
अच्छा, चलिए आपकी प्रॉपर्टी पर आते हैं। करण मेहरोत्रा ने बताया कि अभी वो आगे की लड़ाई लड़ेंगे, उच्च अधिकारियों तक जाएंगे, जो उनके साथ नाइंसाफी हुई है उसके बारे में उनको बताएंगे, अपने लिए न्याय की जो भी लड़ाई है वो लड़ने वाले हैं।
तो वो लड़े, वो तो लड़े ना, हम तो चाहते हैं वो हर जगह जाएं, कोई जो सही चीज़ है उसको बदल देंगे, सही को गलत कर देंगे, चाहे जिस अधिकारी के पास जाएं, कोई गलत कर देगा।
तो ऐसे में क्या सोचते हैं?
कोतवाल साहब को कह रहे हैं पाँच लाख रुपया, हम कभी गए नहीं, पहचानते नहीं कहाँ पाँच लाख, वो तो आए हैं जब सब उस दिन जब विवाद हुआ तो हमारे पास भाई फ़ोन किए हैं कि आ रहे हैं ताला तोड़ा हम कहते तो कोतवाली जाइए, पुलिस चौकी जाइए तो सीधे कोतवाली चले गए हैं। तो कोतवाल साहब नहीं थे, कोई भी हो यहाँ चौकी इंचार्ज यहाँ आए हैं और दोनों पार्टी लेके पकड़ के लेके चले गए हैं। और हमने क्लिप दिखाया, वो क्लिप भी देखें, सारी गलती नहीं की थी, गाली दिए हैं, धमकाए हैं, पूरे घर को कहें सबको खाली करा दूँगा, पूरा पूरा घर खाली करा दूँगा तुम लोगों का।
क्लिप व्हाट्सएप पे चली है, क्या था उस क्लिप में पूरा?
हाँ। उस क्लिप में जब ये आए हैं वो पूरा है, हमारे लड़के ने उसको बना लिया था। उसमें यही धमकी दिए हैं, मारे भी हैं भाइयों को, गाली दिए हैं, टी शर्ट फाड़ दिए हैं और जो है कहें पूरा घर खाली करा दूँगा, तुम लोगों का टुकड़े टुकड़े कर दूँगा, यहाँ आके बसे हो, ये सब बोले हैं उसमें। देखिए राइफल लेके आए हैं, उनके अपने लड़के से राइफल मंगाए हैं, गोली मार दूँगा ये वो, तो उनके वो मिसेज थी सुलझी, थोड़ा वो छीन लिए हैं, लेके घर चली गई हैं। नहीं तो राइफल आइफल अभी सोलह सत्रह साल का लड़का है, हाँ नाबालिग ही है अभी वो, हमारे हमारे बच्चे के साथ पढ़ता है अभी वो।
अच्छा, उनका लड़का राइफल लेकर आया था। क्या उम्र होगी उसकी? नाबालिग मान। अच्छा, और राइफल लेकर आ गया था वो। तो अभी इस सारी कंडीशन में जब ये पूरा मामला, ये पूरी घटना चल रही है, कोर्ट से भी फैसला आ गया है, आप लोगों में एक बार सहमति भी बनी थी, उसके बाद इतना विवाद हुआ है, उसके बाद बात बिगड़ी है।
विवाद खाली लालच में, लालच में कुछ मिल जाए, क्यों ऐसे कुछ लोग चढ़ाए होंगे कि जो है अब ये लालच खुद खुद ही बहुत गंदा आदमी है, किसी से इनकी पटती नहीं है। जब शहर में आप देख लिए तमाम लोग रुपया मारे हैं, जहाँ भी गए जहाँ विवाद कोई से नहीं, जहाँ भी ये रहे हैं किराए पे वहाँ रिलेशन गड़बड़ कर गए।
अच्छा, मतलब और भी रिलेशन इनके
डॉक्टर मोदी के यहाँ थे, झगड़ा लड़ाई हुआ है, बड़े मुश्किल से खाली किए हैं। उसके बाद राजा रामपाल सिंह के कृष्णा टाकी के सामने मकान लिए थे, अभी वो हैं ठाकुर साहब, वो जिसमें रिलायंस ज्वेलरी खुली है, इसमें भी लिए कुछ दिन काम किए हैं, ये उसमें उसका लिए थे। ये एक और ट्रैक्टर थी न्यू हॉलैंड का, साल भर उसमें भी किए हैं, वो भी जो है लात घूंसा चला है, वो मारपीट के भगाए नहीं, खाली कर रहे थे। जहाँ भी गए हैं जहाँ इन्हें लालच फैलाए हैं और अपना प्रॉपर्टी इनके पास थी, बहुत बड़ी प्रॉपर्टी यहाँ लखनऊ रोड पे है, पोर्टरगंज में, वो जो है जिसमें अमित ऑटो सेल्स है और वो उमेश शाह जो खोले हैं ये D D हीरो होंडा की एजेंसी, दोनों प्रॉपर्टी इन्हीं की थी, ये दोनों बेच दिए हैं। हम कहे भी थे भाई आपके पास आ गया, आप पंद्रह साल पहले इनसे कि अब अपना आप बना लीजिए, इसी जगह से हमारे इतना कमाए हैं आप, इतना कारोबार किए हैं, इतना फैले, अब आप अपना दुकान करके हम लोग को दे दीजिए, हाँ अपना ले लीजिए।
स्थायी जगह ले लीजिए।
तो वो
जितनी चीज़ें आप बता रहे हैं कि इस इस प्रवृत्ति के आदमी हैं वो, जबकि उन्होंने ये कहा है कि आप एक आपराधिक प्रवृत्ति के लोग भाई
किसी से मोहल्ले में आमने सामने रहते हैं, हमारे कोई घर का नहीं है, कोई ना कोई मेरा जात बिरादर का, सब हम मैं अकेला यहाँ मुस्लिम रहता हूँ। किसी पूरे मोहल्ले में पुलिस चौकी से चौराहे उस चौराहे से जो भी हमें जानते हैं, किसी एक आदमी से कहला दें कि ये बदमाश है, गुंडा है, कि किसी का को, कोई कोई सताए ना, हमारे खिलाफ कोई एप्लीकेशन पड़ा है और चालीस साल से हम रह रहे हैं, हमारे वालिद साहब तो पचपन साल से थे।
सिर्फ आरोप मानते हैं।
बस ये केवल आरोप लगा रहे हैं।
चलिए, वालिद साहब की आपने बात की, वालिद साहब जब यहाँ पर आए थे, एक कमरे में वो रहते थे, क्या हुआ था? जो इसके ओनर थे, कैसे उन्होंने ओन किया उनसे, और उस दरमियान की कुछ बात बताइए, पुरानी बातें जो।
मेरे वालिद साहब आए थे पचपड़वा से, यहाँ काम करने के लिए आए थे और यहाँ नीचे इस होटल, पहले होटल था। ये जौहरी मल जो है दिल्ली के थे, आनंद पर्वत के रहने वाले, उन्होंने होटल बनाया था। ज़मीन बाबू रामलाल गुप्ता बगल में है, ज़मीन उनके भी लड़के भतीजे हैं।
कौन से सन की बात हो रही है?
ये अड़सठ उनहत्तर की है। वो जो है यहाँ पे ज़मीन लेके होटल बनाए थे, वो बेचारे नहीं चला पाए, तो ये जो है किराए दे के चले गए। हमारे वालिद साहब को ही चार्ज दे दिए थे कि आप ही पूरा देखिए।
उस दरमियान करण मेहरोत्रा या उनके पिताजी कब आए थे, क्या था उस दौरान?
के बाद उनके उनके दादाजी थे, मिलिट्री रिटायर्ड थे, वो अच्छे आदमी थे। वो आए हमारे वालिद साहब से कहे कि बेटा हमको जो है, वो पहले जॉब करते थे, अभी साहब से बताएँ, फेयर वेदर से एक कंपनी थी, उसमें मैनेजर थे, वो चली गई गोरखपुर, तो वो इनको मिल गई, वह पढ़े लिखे थे, तेज़ आदमी थे, मिलिट्री रिटायर्ड थे, इनको मिल गई इंटरनेशनल के नाम से महिंद्रा थी उसकी एजेंसी। उनको जगह चाहिए था तो ये ये देखे यहाँ पे बगल ही में था, तो कहे हमको दे दीजिए दो तीन महीने के लिए। तो ये हमारे हमारे वालिद साहब से न, मेरे वालिद साहब से लिए थे, लेकिन मालिक क्योंकि उस वक्त यही थे, मकान को उन्होंने इनको बना दिया था कि आप ही देखिएगा।
तो ये उन्होंने किन से ली थी, आपके पिताजी से ली थी या उनसे ली?
फिर वो बाद में हमारे वालिद साहब एक यहाँ हरिराम नाम के थे।
लेकिन ये ज़बानी बात हुई थी उस वक्त, क्योंकि है ना, ज़बानी ज़बानी ओनर थे।
हाँ, जबानी बात नहीं, रिटर्न कोई कोई चीज़ रिटर्न नहीं, हमको नहीं ना भाड़ा वो लिया है, किराया हमको तो ये जब देने लगे, हम लिए कभी नहीं इनसे किराया, हमारे वालिद साहब कभी नहीं। ये नब्बे से हमको किराया देने लगे, जब हमारा बैनामा हो गया है तो हम लोग नहीं लेते गए, हमको किराया नहीं चाहिए, हमारा आप खाली कर दीजिए, हमको कोई धंधा पानी करना, हम सौ किलोमीटर से अपना कोई ज़मीन बेच के यहाँ खरीदे हैं आके मकान।
तो खाली करने के बाद नाइन्टीज से चलने लगे।
नाइन्टी से तुरंत लिए हैं, तुरंत इनको कहें खाली कर दीजिए।
उन्होंने तो ये भी कहा कि वो आपको किराया देते थे, फिर कोर्ट ने ये आदेश दिया, आपने उनको किराया वापस करना शुरू किया।
नहीं नहीं, वापस नहीं, हम नहीं लेते थे, हम कहें हम नहीं लेंगे किराया, आप मेरा मकान खाली कर दीजिए। और जो है हम आए हैं यहाँ धंधा पानी के, हमारे बच्चे हो गए बड़े, कुछ काम वाम कराएंगे। तो वो जो है पैसा हम नहीं लेते थे तो कोर्ट में जमा करने लगे, जो मुकदमा के पीरियड में हमारा जब तक उनसे चल रहा था तो दस पंद्रह साल वो कोर्ट में जमा किए। बाद में एक बार जमील वकील थे तो वो उन्होंने जो है कोर्ट से निकलवा के दे दिया पैसा। बाद में फिर हम लोग नहीं लेते थे पैसा, कभी इनसे डायरेक्ट हाथ से नहीं लिया। बाद में बाई पोस्ट ही भेजते थे, अभी तक बाई पोस्ट आ रहा था। इधर कोरोना के बाद वालिद साहब का इंतकाल हुआ, उसके चार छः महीना हो सकता है, याद नहीं है, लेकिन दो साल तो याद है कि जब से जो तीन सौ तीस रुपया भेजते थे वो भी नहीं भेज रहे हैं।
अच्छा।
ना दो साल से वो भी नहीं भेजा है, तो कोई रिकॉर्ड देखा वो बाई पोस्ट आता था, वो भी नहीं आया है, भेजे ही नहीं है।
अब इस पूरे मामले में लगभग आपने पूरी बातें बताई हैं, जो आप पर आरोप लगे उनका भी आपने जवाब दिया है। ऐसे में जो आपकी छवि पर एक आरोप लगा है या एक दाग कह सकते हैं, आपके भाइयों पर पिस्टल लेकर मा, मारने की कोशिश की या पैसे की लूट का मामला हो, तो जो छवि खराब हुई इसके लिए क्या कुछ आप करेंगे या कहेंगे जो लोग आपको देख?
नहीं, हम अब उनके कहने से थोड़ा छवि खराब हो जाएगी। वो कुछ भी कहें, कोई आदमी सब जानते हैं ना हमारे बारे में कि ये कहाँ पिस्टल पिस्टल लाठी डंडा नहीं कभी देखे हैं तो पिस्टल कैसे लगाएँ? कोई हमारे भाई नहीं पिस्टल उस्टल हमारे यहाँ है ही नहीं कुछ। वो आए थे गाँव से, त्यौहार था, हम लोग इकट्ठा हुए, वो पिस्टल और डंडा लाठी लेके मार करने थोड़ा आए थे। वो तो बकरीद था, एक दिन पहले आ गए थे, वो थे, हम नहीं थे इत्तेफाक से। वो सब फर्जी बताना अगर राइफल वो लेके आए थे, वीडियो देखिए उनका, उसमें राइफल वो खुद ताने हैं, लेके आए हैं और जो है बता रहे हैं पिस्टल ये लगाए हैं। कोई चीज़ दिखाइए या कोई मोहल्ले में आमने सामने सब लोगों को भीड़ लगी थी, अपने छतों में सब लेडीज़ खड़ी थी, किसी से पूछ, किसी से, किसी के दुकान वालों से सब कहलवा दीजिए कि वो जो है कहीं एक झापड़ मारे हैं। मार वही मारे भी हैं, गाली दिए हैं, धमकी दिए हैं, उजाड़ देंगे, रहने नहीं देंगे, बहुत कुछ बोले हैं, यहाँ तक गए तो पाकिस्तान चले जाएँगे, ये लोग कहाँ यहाँ से आ गए हैं,
अच्छा, पाकिस्तान भेजने की बात।
पाकिस्तान चले जाएँ, इनका यहाँ क्या चीज़ है। हम या अब यो यहाँ लोग थे उनसे पूछिए ना, हम लोग तो कुछ किए ही नहीं है।
तो इतना बड़ा मामला आपके साथ गाली मारपीट और पाकिस्तान भेजने के बाद आपने शिकायत की पुलिस में तहरीर दी, कुछ हुआ मामला?
पुलिस में तहरीर तो बाद में दिए हैं वो हमारे भाई, हम तो बाद में पहुँचे हैं, हमें फ़ोन किए थे, कोतवाल साहब आए हैं या कोई आया है, पुलिस चौकी से आए हैं कोई, ये दोनों लोगों को, इनको भी और हमारे दोनों भाइयों को लेके कोतवाली चले गए। जब हम आए हैं कर्नलगंज थे, ये फातिमा स्कूल का एक ब्रांच है वहाँ, उसमें हम थोड़ा कुछ काम वाम करते हैं, तो वहाँ से हम आए हैं, तो वहाँ आए हैं तो कोतवाली में ही लोग थे, वहीं पे रुके हैं, वहीं बैंक ऑफ बड़ौदा के पास में खड़े हुए हैं, वहीं पे हमें इंतजार किए हैं, तो बाद में निकले हैं तो मुलाकात हुई है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो आपने सुना जो आरोप इन पर लगे हैं करण मेहरोत्रा द्वारा और इनके भाइयों पर खासकर कि कब्जेदारी को लेकर जब उन्होंने ताला देखा, बदला मिला, उन्होंने खोलने की कोशिश की, तोड़ने की कोशिश की, तो पिस्टल लगाकर धमकाया गया, पैसे की लूट की गई, नगर कोतवाल पर भी आरोप लगे हैं। इस पूरे मामले को बड़े बेबाकी से इसका जवाब दिया है। क्या पूरा कैसे, कौन कब आया, कब से किराएदार रहकर यहाँ पर रहा या कब किसने ओन किया इस पूरी प्रॉपर्टी को, आप तक पूरी बात पहुँची होगी। उम्मीद करते हैं ये पूरा मामला भी समझ में आया होगा और हम भी इसमें किसी को जज नहीं करते हैं, बात आप तक पहुँचा रहे हैं। उम्मीद करते हैं लोगों को जो सच्चाई होगी वो पहुंचेगी और वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इंतज़ार उस घड़ी का होगा कि जो भी चीज़ें इस दरमियान हुई है, न्याय किसको मिलता है और कौन किसके पाले में इंसाफ होता है। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए, ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहिए UP TiMES. मैं फरहान आकिब खान, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।